जी हाँ दोस्तों, यदि आप BA BSc Bcom part two यानी कि पार्ट टू के स्टूडेंट या छात्र या छात्रा हैं तो आप सभी के लिए आज का सेशन काफ़ी शानदार होने वाला है यदि आप नॉन हिंदी रखे हुए हो तो। प्यारे दोस्तों, अंत तक बने रहिएगा, हम वही प्रश्न देखेंगे जो आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट बनने की संभावना है। तो प्यारे दोस्तों, पहला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एक, संजीवनी काव्य के रचयिता कौन है? संजीवनी कार्य काव्य के रचयिता जो है आरसी प्रसाद सिंह है। ऑप्शन नंबर को, जी हाँ, ऑप्शन नंबर को is the right answer. Sanjeevani काव्य, जी हाँ, एक बार हम फिर से रिपीट करते हैं, संजीवनी काव्य के रचयिता, संजीवनी काव्य के रचयिता, संजीवनी काव्य के रचयिता आरसी प्रसाद सिंह, आरसी प्रसाद सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, आरसी प्रसाद सिंह की रचना क्या है? आरसी प्रसाद सिंह की रचना क्या है? आरसी प्रसाद सिंह की रचना जो है संजीवनी है। ऑप्शन नंबर क is the right answer. Sanjeevani किसके द्वारा लिखी गई है? तो वो आरसी प्रसाद सिंह के द्वारा लिखी लिखी गई है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, और वीडियो छोड़ के मत जाइएगा क्योंकि वीडियो काफ़ी शानदार होने वाला है। क्वेश्चन नंबर तीसरा है हमारा, संजीवनी काव्य का प्रारंभ होता है। जी हाँ, संजीवनी काव्य का प्रारंभ कहाँ से होता है इसके बारे में आपको बताना है। तो संजीवनी काव्य का प्रारंभ जो है देवासुर संग्राम से होता है, देवासुर संग्राम से होता है। संजीवनी काव्य के रचयिता आरसी प्रसाद सिंह और संजीवनी काव्य का प्रारंभ होता है देवासुर संग्राम से। ऑप्शन नंबर घ is the right answer. Next question हमारा, दानव सेना किस पर आक्रमण करती है? दानव सेना किस पर आक्रमण करती है इसके बारे में आपको बताना है। तो दानव सेना जो है वो अमरावती पर आक्रमण करती है। ऑप्शन नंबर गो is the right answer. Amravati पर दानव सेना आक्रमण करती है, अमरावती पर दानव सेना आक्रमण करती है। शंकराचार्य कौन थे इसके बारे में हमको जानना है, ठीक है। शंकराचार्य कौन थे? शंकराचार्य कौन थे? देवों के गुरु थे। ऑप्शन नंबर को is the right answer. Shankaracharya जो है देवों के गुरु थे, ठीक है। ऑप्शन ये शंकराचार्य जो है दानवों के गुरु थे, सॉरी शंकराचार्य जो है दानवों के गुरु थे, दानवों के गुरु, राक्षसों राक्षसों के गुरु थे, ठीक है। तो आपसे यदि प्रश्न पूछा जाए और आपको कॉमन सेंस सी बात है, आपसे यदि पूछा जाए कि रावण जितने भी राक्षस दल थे, असुर थे, उन सभी के गुरु थे हमारे शुक्राचार्य, ठीक है। शुक्राचार्य जो है ये गुरु थे। इसके बाद प्यारे दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग, जी हाँ दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स है, कच कौन था? कच कौन था इसके बारे में आपको बताना है। कच कौन था? तो कच जो है बृहस्पति का पुत्र था। आपसे पूछ दिया जाए कि कच कौन था तो बृहस्पति का पुत्र था, यानी कि थर्सडे का पुत्र था कौन? कच था। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं, शुक्राचार्य का निवास स्थान कहाँ था? शुक्राचार्य का निवास स्थान कहाँ था? तो तमसा नदी के तट पर। शुक्राचार्य कौन थे? वो असुरों के गुरु थे, असुरों के गुरु, राक्षसों के गुरु, दानवों के गुरु कौन थे? शुक्राचार्य। इसका निवास स्थान कहाँ था? तमसा नदी के तट पर, तमसा नदी के तट पर। ऑप्शन नंबर को is the right answer. Next question हम लोग देखते हैं, देवयानी किसकी पुत्री थी? देवयानी किसकी पुत्री थी? शुक्राचार्य की पुत्री थी। देवयानी किसकी पुत्री थी? शुक्राचार्य की। तो हम शुक्राचार्य से बहुत सारे प्रश्न लिखते हैं। शुक्राचार्य वो दानवों के गुरु थे और ये कौन से नदी के किनारे बसते थे? तमसा नदी के तट पर बसते थे। इसकी पुत्री का नाम क्या था? देवयानी इसकी पुत्री का नाम था, ठीक है। और ये इसके आराध्य देव कौन थे? महादेव। महादेव असुर के भी दानव के भी भगवान थे और देव के भी भगवान थे, दोनों के थे। कच के कितने वर्षों तक शुक्राचार्य के आश्रम में रहता है? तो कच जो है कुल मिला के सहस्त्र वर्ष तक शुक्राचार्य के आश्रम में रहता है। जी हाँ, यानी कि गुरुओं के देवता कहा जाता है, गुरुओं के गुरु कहा जाता है बृहस्पति को, ठीक है। उसके पुत्र का नाम था कच, और वो कितने वर्षों तक शुक्राचार्य के आश्रम में रहते थे? तो सहस्त्र वर्ष तक, यानी कि सौ वर्ष तक। कच की हत्या, जी हाँ, कच की हत्या कर दी जाती है, यानी कि बृहस्पति पुत्र की हत्या के अंतिम प्रयास में दानव को में दानव में क्या करते हैं? यानी कि शिक्षा दीक्षा, यानी कि सहस्त्र वर्ष तक जो है कच यानी कि बृहस्पति के पुत्र वो शुक्राचार्य यानी कि दानवों के गुरु के पास रहते हैं, ठीक है। इसके बाद कच की जब हत्या होती है तो हत्या के अंतिम प्रयास में दानव क्या करते हैं? तो हत्या के अंतिम प्रयास में दानव जो है वो कच को मारकर उसके शरीर को का भस्म बनाकर पेय में मिलाकर शुक्राचार्य को पिला देते हैं, ठीक है। यानी कि शुक्राचार्य के शिष्य यानी कि कच यानी कि बृहस्पति देव के पुत्र को मारकर उसके शरीर का भस्म बना देते हैं। कौन बना देते हैं? असुर लोग, दानव लोग, और उसको पेय में मिलाकर यानी कि पीने योग में मिलाकर शुक्राचार्य को पिला देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। प्यारे दोस्तों, शुक्राचार्य को कितनी बार संजीवनी का आह्वान करना पड़ा? शुक्राचार्य को कितनी बार संजीवनी का आह्वान करना पड़ा? तो कुल मिला के तीन बार आह्वान करना पड़ा। कुल मिला के तीन बार जो है शुक्राचार्य को संजीवनी का आह्वान करना पड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम संजीवनी विद्या प्राप्त कर कच सर्वप्रथम किसे जीवित करता है? यानी कि कच यानी कि बृहस्पति पुत्र कच को जो है संजीवनी विद्या प्राप्त थी और वो किसी मरे हुए व्यक्ति को जीवित कर सकता था, तो उन्होंने शुक्राचार्य को जीवित करता है। जी हाँ, शुक्राचार्य को जीवित करता है। इसके बाद देवयानी के समक्ष, देवयानी शुक्राचार्य की पुत्री थी, देवयानी के समक्ष कच अपनी तुलना किससे करना चाहता करता है? ठीक है, तो वो अपना तुलना जो है जलंधर से करता है। यानी कि शुक्राचार्य की पुत्री के सामने बृहस्पति के पुत्र कच अपनी तुलना जो है जलंधर से करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कच देवयानी को किस रूप में देखता है? जी हाँ, कच यानी कि बृहस्पति देव के जो पुत्र हैं वो देवयानी यानी शुक्राचार्य की पुत्री को किस रूप में देखते हैं? तो बहन के रूप में देखते हैं। वह क्या है, कितना पॉजिटिव सोच है इनका। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, संजीवनी काव्य का स्रोत है। संजीवनी किस काव्य का स्रोत है? महाभारत काव्य का स्रोत है। ऑप्शन नंबर खो is the right answer. Sanjeevani जो है महाभारत काव्य का यानी कि स्रोत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, संजीवनी क्या है? संजीवनी क्या है? संजीवनी एक खंड काव्य है। संजीवनी एक खंड काव्य है। ऑप्शन नंबर खो is the right answer. Sanjeevani एक खंड काव्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं प्यारे दोस्तों, संजीवनी का प्रतिपाद है। संजीवनी का प्रतिपाद क्या है? संजीवनी का प्रतिपाद क्या है? कच देवयानी का प्रसंग। जी हाँ, संजीवनी का प्रतिपाद जो है कच देवयानी का प्रसंग है। संजीवनी का प्रतिपाद में जो है कच यानी कि बृहस्पति देव के पुत्र कच और शुक्राचार्य की देव पुत्री की देवयानी का दोनों का प्रसंग मिलता है संजीवनी के प्रतिपाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा प्यारा दोस्तों, अंत तक बने रहिएगा, सारे प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट लिए गए हैं और आपके एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है। कच कहाँ का रहने वाला है? कच जो है अलकापुरी का रहने वाला है। ऑप्शन नंबर क is the right answer. Kach जो है अलकापुरी का रहने वाला है। संजीवनी काव्य का नायक कौन है? संजीवनी काव्य का नायक कौन है? संजीवनी काव्य का नायक जो है वो भी कच ही है। जी हाँ, यानी कि बृहस्पति देव के पुत्र जो है कच ही है और वो अलकापुरी के रहने वाले थे और सहस्त्र वर्ष तक वो शुक्राचार्य के आश्रम में रहे थे, ठीक है। बृहस्पति, बृहस्पति कौन है?
इसके बारे में बताना है, यानी कि थर्सडे जो हम कहते हैं बृहस्पतिवार, वो कौन है? देवों के गुरु हैं और कच्छ के पिता हैं। देवों के गुरु हैं, देवों के गुरु किसे कह सकते हैं? बृहस्पति को। और कच्छ के पिता कौन है? बृहस्पति देव है, यानी कि कुल मिला के गो आंसर है हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, संजीवनी काव्य की नायिका कौन है? संजीवनी संजीवनी काव्य की नायिका जो है देवयानी है, यानी कि ये शुक्राचार्य की पुत्री है देवयानी, यही जो है नायिका है संजीवनी काव्य की, ठीक है। कच्छ शंकराचार्य के संवाद किस सर्ग में आया है? कच और शुक्राचार्य के बीच जो संवाद भी है वो किसमें लिया गया है? तीसरा सर्ग और छठा सर्ग, यानी कि गो ऑप्शन नंबर है, ठीक है हमारा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है पाषणिक गीता काव्य। जी हाँ, पाषणिक गीता गीति गति गीति काव्य के कवि हैं कौन है? मैथिली शरण, यानी कि मैथिली शरण नहीं हो सकते, जानकी वल्लभ शास्त्री। पाषाणिक गीति काव्य के कवि हैं जानकी वल्लभ शास्त्री, ऑप्शन नंबर ख is the right answer. Next question देख लेते हैं प्यारे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर जो है हमारा चौबीस है, कला कला की दृष्टि में पाषाणी है। कला की दृष्टि में पाषाणी क्या है? तो गीत काव्य, गीति काव्य है। कला की दृष्टि में पाषाणी जो है गीति काव्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, गंगावतरण के नायक कौन है? गंगावतरण के नायक कौन है? तो भागीरथी है, ऑप्शन नंबर क is the right answer. Bhagirathi किस काव्य के नायक है? भागीरथी किस काव्य के नायक है, इसके बारे में आपको बताना है। गंगावतरण, गंगावतरण के नायक यानी कि नायक हैं। उसके बाद उर्वशी संगति में कितने दृश्य हैं? उर्वशी संगति में कुल मिला के कितने संगीत हैं? चार। ऑप्शन नंबर क is the right answer. Pururava किस काव्य का पात्र है? तो वो उर्वशी काव्य का पात्र है पुरूरवा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, मेनका और रंभा किस काव्य की पात्र है? तो मेनका जो है रंभा और जो है कि उर्वशी काव्य की पात्र है, उर्वशी काव्य की पात्र है मेनका और रंभा। ये इंद्र के दरबार में ये खूबसूरत वाला आपको देखने को मिलती थी प्राच, यानी कि हमारे बहुत सारे पिछले साल में, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पाषाणी किसे कहा गया है? पाषाणी किसे कहा गया है? ठीक है, पाषाणी किसे कहा गया है? तो पाषाणी जो है अहल्या को कहा गया है। अहल्या को कहा गया है क्या? पाषाणी कहा गया है। पाषाणी किसकी कृति है? तो बताना है जानकी वल्लभ शास्त्री की कृति है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, देवयानी किस काव्य की, किस काव्य कृति की नायिका है? देवयानी किस काव्य कृति की नायिका है? तो संजीवनी काव्य कृति की नायिका। शुक्राचार्य के किसके गुरु थे? शुक्राचार्य जो है वो दानवों के, असुर के, राक्षसों के असुर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उर्वशी, उर्वशी का चरित्र किस कृति में वर्णित है? उर्वशी का पाषाणी में है। जिसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, संजीवनी किन की कृति है? संजीवनी जो है वो आरसी प्रसाद सिंह की कृति है, ठीक है, आरसी प्रसाद सिंह की कृति है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, संजीवनी विद्या किसके पास थी? तो घो शुक्राचार्य के पास थी, कच के पास भी थी, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं प्यारे दोस्तों, कच किस काव्य का पात्र है? कच जो है किस काव्य का पात्र है, इसके बारे में आपको बताना है। तो संजीवनी काव्य का पात्र है कच। इसके बाद संक्षेपण में उद्धत अंश को लिखा जाता है, कम करके, कम करके लिखा जाता है संक्षेपण में उद्धव को। इसके बाद गंगावतरण किस पाठ में पुस्तक में है? गौ पाषाणी में, ठीक है। पाषाणी के रचयिता कौन है, इसके बारे में आपको कमेंट करके बताना है। इसके बाद पूरापन, पूरापन का अर्थ क्या है? तो पूरापन का अर्थ है कार्यालयी प्रारूप, कार्यालयी प्रारूप पूरापन का अर्थ है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? हिंदी दिवस जो है वो चौदह सितंबर को मनाया जाता है, चौदह सितंबर को मनाया जाता है, यानी कि टीचर डे के नौ दिन बाद जो है हिंदी दिवस मनाया जाता है। शिक्षक दिवस के नौ दिन बाद हिंदी दिवस मनाया जाता है। शिक्षक दिवस जो हम लोग पाँच सितंबर को मनाते हैं, उसमें नौ दिन और जोड़ देते हैं तो फिर चौदह सितंबर को हम लोग हिंदी दिवस मनाते हैं। और कैसा लगा आज का वीडियो मुझे कमेंट करके, प्यारे दोस्तों कैसा रहा आज का सेशन मुझे कमेंट करके बताइए। और आपको जो भी सब्जेक्ट का नोट्स या सेशन चाहिए मुझे कमेंट करके बता दो, इस चैनल के माध्यम से आपको प्रोवाइड करवाए जाते हैं, ठीक है। और आपको जो भी सब्जेक्ट का नोट्स या सेशन चाहिए हमारे टेलीग्राम में जाइए, वहाँ पे आपको जो है पीडीएफ बिल्कुल निःशुल्क देखने को मिलता है, तो पीडीएफ बस वहाँ से प्राप्त करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye, take care, जय हिंद दोस्तों।